घमंड में चूर Shoaib Akhtar ने उमरान मलिक का हँसते हुए उड़ाया था मजाक, आज स्पीड देखकर है परेशान। इंटरव्यू में Shoaib Akhtar ने बोले थे घमंडी बोल, स्पीड के चक्कर में हड्डी ने तोड़वा बैठे उमरान मलिक। हर खेल में निखरता जा रहा है उमरान मलिक का खेल, इस बार बना दिया ऐसा रिकॉर्ड, टेंशन में Shoaib Akhtar. भारत का बेटा तोड़ेगा पाकिस्तान के रावलपिंडी एक्सप्रेस का घमंड, 20 साल में नहीं टूटा है रिकॉर्ड। क्रिकेट के मैदान पर इंडिया और पाकिस्तान का मैच जब भी होता है तो पूरी दुनिया की निगाहें उस दिन क्रिकेट पर टिकी होती हैं। खासकर इंडिया और पाकिस्तान के क्रिकेट प्रेमी अपनी साँसें रोककर मैच का आनंद लेते हैं। बता दें कि जहाँ पाकिस्तान में Shoaib Akhtar जैसी रफ्तार है, वहीं भारत में क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर। लेकिन वक्त के साथ साथ इन दोनों का रिकॉर्ड आज तक किसी भी क्रिकेटर ने नहीं तोड़ा है। शायद यही वजह है कि गेंदबाजी में रफ्तार कदम दिखाने वाले Shoaib Akhtar जब किसी तेज गेंदबाज का जिक्र करते हैं तो अपने से तुलना कर बैठते हैं और घमंड में चूर होकर कुछ भी अनाप शनाप बोलने लगते हैं। लेकिन अब Shoaib Akhtar को करारा जवाब देने के लिए भारत का लाल उमरान मलिक रफ्तार में तूफान खड़ा करने के लिए काफी है। इस रिपोर्ट में हम आपको बताएँगे कि उमरान मलिक ने किस तरह Shoaib Akhtar के घमंड में बोले गए शब्दों का अपने खेल से जवाब दिया है। Shoaib Akhtar ने आखिर क्या कहा था जिससे हंगामा मचा था और इमरान मलिक ने हाल ही में कौन सा रिकॉर्ड तोड़ा है जिससे उनकी चर्चा हो रही है। बता दें कि चंद रोज पहले एक सवाल के जवाब में उमरान मलिक ने कहा था कि वो महान तेज गेंदबाज Shoaib Akhtar का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, क्रिकेट इतिहास की सबसे तेज गेंद फेंक सकते हैं। इस बयान के बाद खेले अपने पहले ही मैच में उमरान मलिक ने बता दिया कि वो हवा हवाई बातें नहीं करते बल्कि गेंदों को हवा से बात करवाते हैं। श्रीलंका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी में 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंकी। इस तरह वो जसप्रीत बुमराह का रिकॉर्ड तोड़ते हुए भारत के सबसे तेज गेंदबाज बन गए। भले भारत के क्रिकेट फैंस के बीच खुशी की लहर हो, लेकिन Shoaib Akhtar तो घबरा गए होंगे। रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर 2003 विश्व कप के दौरान Shoaib Akhtar ने इंग्लैंड के खिलाफ एक सौ इकसठ दशमलव तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अपनी सबसे तेज गेंद फेंकी थी। आईपीएल 2022 से सुर्खियों में आए उमरान को देखकर शोएब को भी समझ में आ चुका था कि वो लंबी रेस के घोड़े हैं, मगर ईर्ष्या तो इंसानी फितरत है। ऐसी स्पीड देखकर Shoaib Akhtar ने कहा था कि पेस के चक्कर में कहीं उमरान अपनी हड्डियाँ न तोड़वा बैठे। Shoaib Akhtar ने स्पोर्ट्स कीड़ा को दिए इंटरव्यू में कहा, मेरे वर्ल्ड रिकॉर्ड को 20 वर्ष से अधिक हो चुके हैं। लोग इस बारे में मुझसे पूछते हैं तो मैं सोचता हूं कि कोई तो होगा जो ये रिकॉर्ड तोड़ेगा। मुझे खुशी होगी कि उमरान मेरा रिकॉर्ड तोड़े, हाँ, लेकिन मेरा रिकॉर्ड तोड़ते तोड़ते वो अपनी हड्डियां न तोड़वा बैठे। Shoaib Akhtar ने यह बात हँसते हुए कही। इसके बाद कहा, बस मेरी यही दुआ होगी। कहने का मतलब कि ये फिट रहे। श्रीलंका के खिलाफ 3 मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मुकाबले में उमरान मलिक ने 4 ओवर में 27 रन देकर 2 विकेट हासिल किए, जिसमें खतरनाक चरित असलंका तो बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे कप्तान दासुन शनाका के विकेट भी शामिल हैं। श्रीलंका के स्पिनरों की शानदार गेंदबाजी के सामने भारतीय टीम 94 रन पर 5 विकेट गंवाकर मुश्किल में थी, लेकिन हुडा ने 23 गेंदों में एक चौका, 4 छक्के, जबकि अक्षर ने 20 गेंदों की नाबाद पारी में 3 चौके और एक छक्का जड़ा, जिससे टीम की वापसी हुई। लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत के तेज गेंदबाजों ने टीम को शानदार शुरुआत दिलाई, लेकिन श्रीलंका के कप्तान दासुन शनाका ने 27 गेंदों में 3 चौके और 3 छक्के जड़े और अपनी इस पारी से मैच में टीम की उम्मीदों को बनाए रखा। वानिंदु हसरंगा ने 10 गेंदों में 21 रन और चमिका करुणारत्ने ने 16 गेंदों में नाबाद 23 रन बनाए, जिससे टीम को आखिर तक मैच में बनाए रखा।
आखिरी ओवर में श्रीलंका को तेरह रन चाहिए थे, लेकिन अक्षर ने छक्का खाने के बाद भी गेंद पर अपना नियंत्रण बनाए रखा और टीम को दो रनों से जीत दिला दी। भारत के लिए ईशान किशन ने उनतीस गेंदों में सैंतीस और कप्तान हार्दिक पांड्या ने सत्ताईस गेंदों में उनतीस रनों की उपयोगी पारी खेली।